बॉर्फोकन अहुम राज्य में कौन बनेगा बॉर्फोकन ये महत्वपून प्रश्ण राजा चक्रदवज सिंगा ने अपने मंत्रियों और प्रधान मंत्री अतनबुरा गोहिन को पूछा काफी विचार विमर्ष के बाद सभी की नजर एक व्यक्ति पर पड़ी लसित आज से लसित होगा हमारा बॉर्फोकन ये घोशनागर राजा चक्रदवज सिंगा ने लसित को अहुम सेना का मुख्या ध्यक्ष बना दिया बॉर्फोकन नाम नहीं अहुम सेना पती का खिताब है अहुम सेना की संगरचना बहुत ही व्यवस्थित थी एक देका दस सैनिकों का, बोरा बीस सैनिकों का, सेंकिया सो सैनिकों का, हजार एका हजार सैनिकों का, राजखोवा तीन हजार सैनिकों का, फुकन छे हजार सैनिकों का संचालन करता था बॉर्फुकन इन सभी का प्रमुख होता था किन्तु आपको लसित का महत्व समझने के लिए अहोम इतियास का सारांश जानना जरूरी है सन 1228 ईस्वी में असम में ताई अहोम वंश का शासन स्थापित हुआ जो मयानमार से आये थे इस राजवंश ने सधियों तक खिलजी तुगलक इलियास शाही लोदी और बंगाल सुल्तानों के आकरमन से सफलता पूर्वक अपनी रक्षा की लेकिन सन 1638 ईस्वी में मुगलों के एक बड़े आकरमन में उन्हें हार कर आर्थिखानी झेलनी बड़ी फिर सन 1658 में औरंगजेब मुगल बात्शाह बना और सन 1661 में उसने अपने दो प्रमुक सेनापतियों मीर जुमला और दिलेर खान को पहले बंगाल और फिर असम भेजा अहुम सामराज्य की एकता और शौर्य है जिनके बल पार उसने इतनी लंबे समय तक सारे आक्रमनकारियों को सफलता पूरवक रोक रखा था अब तूटने लगी थी इस हमले में वो पराजित हो गए कई खिले तो बिना कोई लड़ाई लड़े ही हाथ से निकल गए अहुम के राजा जैदवज सिंगा को पीछे हटना पड़ा और उन्होंने पूर्वोतर का बड़ा हिस्सा इस लड़ाई में खो दिया उनको एक अपमान जनक संधी के लिए राजी होना पड़ा जिसमें न सिर्फ राज्य, धन, भूमी, युद्ध के हाथी बलकि अपनी छे साल की बेटी को भी मुगल हरम में देना पड़ा इस पराजय और अपमान के कारण राजा जैदवज सिंगा को बहुत बड़ा सद्मा पहुँचा और जल्द ही उनकी मृत्य हो गई उनके बाद चक्रदवज सिंगा को राजा बनाया गया और वहां से शुरू होती है लसित बोरफकान की कहानी लसित का जन्म सन 1620 में हुआ उनके पिता मोमई तामूली बारबरू राज्य में एक उच्च पद पर अधिकारी थे लसित को बचपन से ही राजकाज के कामों में रुची थी अपने परिश्वम से वो जल्दी ही सोलधहरा बरूआ यानी शाही शौलधहरक बन गए जो की राज्य का प्रधान सचेव होता है समय के साथ उन्हें कई और महत्वकुन पदों पर आसित किया गया जैसे राजकिय गुडशाला का अधिकशक, राजा की सुरक्षा व्यवस्था का अधिकशक इत्यादी बोर्भकन बनने के बाद उनके सामने बहुत चुनोत्म थी एक तरफ मोगलों की विशा और संगठित सीना जिनके पास शाइस्ता खान और धिलेर खान जैसे अनुभवी सीना पती थे दूसरी तरफ अहूम की निराश और विभाजित सीना अगले चार सालों तक उन्होंने पूरा ध्यान सीना के निर्मान और अस्त्रों को जुटाने में लगाया नई सैनिकों की भरती, जलसेना के लिए नौकाओं का निर्मान, युद्ध के हथियारों की आपूर्ती, तोपों का निर्मान, पिलों के लिए मजबूत रक्षा प्रवंध इत्या दिया दिए इन सब तयारियों की मगलों को भनक तक नहीं लगबाई, क्योंकि साथ में दोस्ती का दिखावाच चलता रहा ये राजनीतिक सूजबूच और दूरदर्शिता का अत्यन्त उत्तम उदाहरन था सन 1667 में गवाहाटी का फौजदार रशीत खान को बदल कर फिरोज खान को न्युक्त किया है वो बहुत ही अयाश खिस्म का लेक्ती था उसने चक्रतवज सिंगा को सीधे सीधे असमिया लड़कियों को अपने पास भेजने का आदेश दिया इस घटना ने आग में घी डालने का काम किया और लोगों को मुगलों के खिलाफ लड़ने के लिए जोश दिलाया लसित ने गवाहाटी के खले को मुगलों से छीनने का निरने लिया उनके पास एक शक्तिशाली और निपोन जल सेना थी और साथ ही जासूसों का जाल था हाँ लेकिन कमी थी तो घुड सेना की घेराबंदी करने के महीनों बाद तक भी गवाहाटी को स्वतंत्र नहीं करा सके जिसकी रक्षा इटाकुली का किला कर रहा था अंत में उन्होंने दूसरी योजना बनाई जिसमें इसमाईल सिद्धी की और बाख हजारिका के नित्रितों में दस बारा सिपाहियों ने रात के अंधेरी का फायदा उठाते हुए चुपके से कले में प्रविश कर लिया और मुगल सिना की तोपों में पानी डाल दिया अगली सुबह ही लसित ने इटाकुली किले पर आक्रमन कर उसे जीत लिया और एक बार फिर से गुवाहटी ने आजादी की सांस ली जब औरंग जेब को इसके बारे में पता चला तो वो गुस्से से तिल मिला उठा उसने मिर्जा राजा जैसिंग के बेटे राम सिंग को सत्तर हजार सिबाहियों की बड़ी सीना के साथ लसित से लड़ने भेजा दिल्चस्क बात ये है के राम सिंग के साथ सिखों के नौवे गुरू तेग बहद्दूर सिंग भी आसामाय थे पर उन्होंने युद्ध में भाग नहीं लिया राम सिंग को डर था कि आसामिया काला जादू और तांत्रिक विद्या में निपुन थे और उन्हें लगा कि गुरू तेग बहद्दूर इसे समाल लेंगे उधर लसित ने बिना एक पल गवाए खलों की सुरक्षा मजबूत करने के लिए सारी जरूरी इंतजामों को चालू कर दिया एक बार उन्होंने अपने ही मामा को लापरवाही के कारण सिपाही की जान को जोखे में डालते हुए पकड़ा और तुरंती उनका सिर्खलम करवा दिया उनका कहना था कि चाजा मामा देश्ट से बड़े नहीं होते इस घटना ने लसिट बोर फुकन को अपने ही सिपाहियों की नजरों में उठा दिया सब को ये विश्वास होने लगा कि मुगलों से सामना करना नामुम्किन नहीं है अहूम सेना जब तक छापा मार या गुरिला युद्ध कर रही थी तब तक राम सेना पर भारी बढ़ रही थी राम सेना ने फिर कपट का प्रयोग किया लसित से नाराज सेना प्रमुकों को गड़दारी के लिए पैसों का लालच दे कर अपनी ओर करने में कुछ हद तक सफल भी हुआ फिर उसने अहुम सेना को खुले युद्ध के लिए उकसा है लसित को पता था कि खुले युद्ध में मुगलों से जीत पाना असंभव है क्योंकि उनके पास बेहतरीन घुर सेना है लेकिन राजा चक्रद्वज सिंगा ने बेताब होकर सीधे युद्ध का आदेश दे डाला अलाबोई के मैदानी युद्ध 1679 में अहुम सेना की भयाना खार गुए लसित के 10,000 से ज़्यादा सेनिकों को अपनी जान से हाथ दोना परा पर खुश किस्मती से लसित बच निकले और राजे को भी बचाए रखा तुर्भागय से 1670 में राजा चक्रद्वज सिंगह का दिहांध हो गया और उद्यादित्य सिंगह नई राजा बने सन 1671 की शुरुआत में राम सिंग को अपने कुप्तचरों से पता चला कि अंदुराबली के किनारे पर रक्षा इंतजामों में भेद किया जा सकता है और गुवाहटी को फिर से हत्याया जा सकता है उसने इस अवसर का फाइदा उठाने के उद्देश से ब्रह्म पुत्र नदी के पास विशाल मोगल नाव से ना खड़ी कर दी उसके पास 40 जहाज थे जो सभी सोलह बंदूकों और छूटी नौकाओं को ले जाने में समर्थ थे दुर्भाग्यवश लसित इस समय गंभी रूप से इतने बीमार पड़ गए कि वो चल फिर भी नहीं पा रहे थे सन 1671 में मार्च महिने में सराय घाट की लड़ाई शुरू हुई ये उस यांतरा का अंतिम पड़ाव था जो आठ वर्ष पहले मीड जुमला के आकर्मन से शुरू हुई थी ये बहुत अनुखी लड़ाई थी भारत वर्ष के इतिहास में शायद अकेली महत्वपून लड़ाई जो पूनतया नदी में लड़ी गई विशाल काय ब्रह्म पुत्र नदी में पहले तो अहुं सेना का प्रदर्शन और योजना फी किसावित हुई और आसमिया पीछे हटने लड़ी जब लसित को इसके बारे में पता चला तो उन्होंने अपनी वैद्य और जोतिश दोनों की इच्छा के विरुध जाकर लड़ने का निरने लिया उनका कहना था कि मुझे अकेला भी लड़ना पड़े तो मैं लड़ूंगा जल में जो त्रिबुज बन गया था कामाख्य मंदिर, अस्वकलांता के बिश्ण मंदिर और इटाकुली खिले के बीच उसमें घमासान लड़ाई हुई आसमिया सेना ने अपनी सालों की तैयारी और युद्ध की दक्षता का पूरा उप्योग किया अहुम सेना ने काफी आधुनिक युद्धियों का उप्योग किया जैसे पानी कर जहां हथ्यार इकठा कर शत्रू पर दागे जा सकते थे नाव से रचे हुए पुल जो छोटे खिले बन गए अहुम की बच्छारी नाव जो मुगलों की नाव से छोटी थी पर ज्यादा तेज और खतरनाक अहुम सेना दूनों तरफ से मुगलों पर तूट पड़ी और इतने मैं मुगल सर्दार मुनवर खान गोली से मात बाद इससे मुगलों में कड़बड़ी मच गए और दिन के अंत तक उनके तीन अमीर और चार हजार सिपाही मारे जा चुटे थे मुगल सेना पूरी तरह से बरबाद होकर मानस नभी के पार भाग चुटी थी सराइभाट की जीत ने जो आधार शिला रखी उसकी बदौलत आगे आने वाले राजाओं जैसे कि रुदर सिंग ने असम का खूब सांस्कृतिक और आर्थिक विकास किया बहुत सारे मंदिरों का निर्मान करवाया मुगल जीत शायद अपने साथ सर्वनाश, सांस्कृतिक मिनाश और मुगल गुलामी लाती लेकिन लसित बोरफुकन और बाग हजारे का उर्फ समाईल सिद्धीकी जैसे लोगों की बहुत दूरी और प्रभावशाली ने तृत्व के कारण ये हो नहीं सका अफसोस सन 1671 में लसित अपनी बीमारी के चलते इस युद्ध के कुछ दिन बाद चल बसे सन 1682 में एक आखरी युद्ध हुआ जिसमें अहुम सेना ने इटाफुली खले से मुगलों को भगा दिया और मुगल हिर कभी असम की और नहीं आए लसित बोरफुकन, अतन बोरगोहेन और बाग हजारिका जैसे वीर पुरुष आसाम में तो बहुत प्रसिद्ध हैं किन्तो आसाम के बाहर बहुत लोग इनकी घटनाओं को नहीं जानते पर गर्व की बात है कि हर साल 24 नवंबर को आसाम में लसित दिवस मनाया जाता है आशा है कि ऐसे महापुरुषों की ख्याती बनी रहे, बढ़ती रहे और आने वाली पीडियों का मार्ग दर्शन करती रहे करता है